आइए अब देखते हैं व्यावसायिक साख क्या है। व्यावसायिक साख यानी ट्रेड क्रेडिट। चलिए इसको हम एक छोटे से एग्जाम्पल या उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। मान लीजिए मुझे किसी वस्तु की आवश्यकता है, मैं एक छोटे से शॉप की मालकिन हूँ, ठीक है। अब मेरे शॉप में मुझे क्या करना है, सामान को रखना है, ठीक है, लेकिन मेरे पास उतना फंड नहीं है। मैंने क्या किया, एक जो थोक विक्रेता है उससे कुछ आ, माल मंगा लिया, लेकिन अभी उसका इमीडिएट पेमेंट नहीं किया, मैंने तुरंत मैंने उसको पैसे नहीं दिए। मैंने कहा है कि जैसे ही मेरे पास पैसे आएंगे मैं क्या करूँगी, आपको वो पैसे वापस कर दूँगी, ठीक है। तो यही जो है वो व्यावसायिक साख है, ठीक है। कहने का मतलब अब क्या मैडम बात क्वेश्चन यहाँ अराइज होता है कि क्या केवल ये एक छोटी दुकान और एक आ, आ, जो है होलसेल विक्रेता के मध्य ही हो सकता है? बिल्कुल नहीं, ये दो बड़े-बड़े व्यवसायियों के मध्य भी हो सकता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि यदि किसी प्रोडक्ट की आवश्यकता है या वस्तु की आवश्यकता है तो उन वस्तुओं को बिना पैसे दिए ही खरीदा जाता है, ठीक है, और उसका जो मूल्य है वो बाद में चुकाया जाता है। अब कब तक चुकाया जाएगा, तो उसकी जो अवधि होती है तीस दिनों से नब्बे दिनों के बीच के अवधि होती है। तो बच्चों यही जो होता है व्यावसायिक साख होता है। इसमें क्या होता है, व्यावसायिक साख की जो अवधि होती है विक्रेता के वित्तीय साधनों, वस्तु की प्रकृति, ग्राहकों की स्थिति, साथ ही साथ व्यापार के रीति रिवाज और बाजार की प्रतिस्पर्धा की मात्रा तथा विक्रेता की अपने स्टॉक को बेचने की लालसा पर निर्भर करता है। सब सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि ये क्यों कर रहे हैं। अब भाई सबसे बड़ी बात है कि आ, हम बहुत दिनों से किसी को जानते हैं तो हम पहली चीज़ क्या करते हैं, उन पे ट्रस्ट करते हैं, विश्वास करते हैं कि नहीं ये विश्वास नहीं, हमको पैसे दे देगा, ठीक है। दूसरी चीज़ कि मार्केट का ट्रेंड क्या है, अचानक से कोई डिमांड आ गई है, ठीक है, लेकिन फंड नहीं है, लेकिन उसमें उस कंपनी की साख इतनी है कि वो बाद में दे देगा, तो डिमांड के अकॉर्डिंग तुरंत क्या हो रहा है, सप्लाई हो रही है, प्रोडक्ट का फ्लो बना हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद व्यापार के रीति रिवाज क्या है, हो सकता है उन दोनों व्यवसायियों के बीच या उन व्यवसायियों के बीच यही एक तरीका हो जो अभी तक वो लोग व्यवसाय करने का अपनाते आ रहे हों कि अभी माल ले लिया है, आफ्टर थर्टी टू नाइन्टी डेज, जैसे मैंने अवधि बताई है, ड्यूरेशन बताया है कि इसमें क्या है, उनको पैसे देने हैं, ठीक है। इसमें ब्याज देना नहीं पड़ता, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें ब्याज देने वाली कोई बात नहीं होती है, ठीक है। जिस जिस वैल्यू पे खरीदी है है ना, उसी वैल्यू को 30 टू 90 डेज़ के बीच में दे देना। हालाँकि ये जो वैल्यू होती है कंपैरेटिवली थोड़ी ज़्यादा होती है। अगर हम पैसे तुरंत दे के लेंगे तब कीमत अलग है और एक ड्यूरेशन के बाद देंगे उस स्थिति में कीमत अलग है, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम व्यावसायिक साख की बात करते हैं तो जो ट्रांजैक्शंस होते हैं वो कुछ इस प्रकार होते हैं कि यहाँ पे जो पहला व्यवसायी है जो बिना पैसे दिए या उधार पर सामान ले रहा है उसे थोड़ी ज़्यादा कीमतों पर वस्तुओं को खरीदना पड़ा, लेकिन क्या हो रहा है, उसे ब्याज नहीं देना पड़ रहा है, ठीक है। और फिर उसके बाद हम जिन स्थितियों की बात करते हैं उसमें ये भी बात आ रही थी कि बाज़ार में किस प्रकार की प्रतिस्पर्धा है, इस प्रतिस्पर्धा सॉरी इस प्रतिस्पर्धा में अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं या व्यवसायी क्या करता है, इस प्रकार के व्यावसायिक साख यानी क्रेडिट यानी ट्रेड क्रेडिट का यूज़ करता है, ठीक है। और फिर जो सामान बेचने वाला व्यक्ति है उसको भी अपना स्टॉक क्लियर करना, उसने भी अपना अच्छा खासा स्टॉक बनाना, उसकी भी अपनी लालसा है कि भाई जल्दी से जल्दी प्रोडक्ट ले जाओ तब तो उसकी सेलिंग होगी ना। आपने कई बार देखा होगा कि लोग प्रोडक्ट सेल, सेल करने के लिए कितने अलग-अलग प्रकार के उपाय करते हैं। तो उसमें से ये भी माना जा सकता है कि ये भी एक प्रकार का उपाय है कि उन्होंने अच्छा खासा स्टॉक मेंटेन कर दिया है, अब स्टॉक को क्या करना है, अपने को क्लियर करना है। तो ये सारी चीज़ें हैं इसके अंदर इंक्लूड होती हैं, बट सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ इसमें ये होती है कि जो ट्रेड क्रेडिट या व्यावसायिक साख में जो पहला व्यवसायी है जिसने उधार पर सामान लिया है उसे क्या है, सामान जो है थोड़ी ज़्यादा कीमतों पर तो मिलेगा, लेकिन बाद में उसे जो उधार में सामान लिया उस पर मूलधन प्लस ब्याज नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने व्यावसायिक साख समझा। अब वाणिज्यिक पत्र देखते हैं। जो वाणिज्यिक पत्र होता है ये अल्प अवधि वित्त का स्रोत माना गया है और ये नब्बे के दशक में इसका प्रारंभ हुआ था। ये एक प्रकार का गैर जमानती प्रतिज्ञा पत्र होता है और साथ ही साथ इसका जो नियमन होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है के कार्यक्षेत्र में होता है और ये बहुत ही ट्रस्टवर्दी पत्र नहीं होता है, इसलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कार्यक्षेत्र में इसे रखा गया है। और आइए अब हम देखते हैं कि वाणिज्यिक पत्र से होने वाले लाभ और हानियाँ क्या-क्या हैं।
वाणिज्यिक बैंक को देखते हैं कि वाणिज्यिक बैंक क्या है। तो वाणिज्यिक बैंक जो है वो ग्राहकों का जमा स्वीकार करके अल्पकालीन ऋण देते हैं। कमर्शियल बैंक्स, ठीक है, आपने देखा है ऐसे बहुत सारे व्यावसायिक बैंक हैं जो कि छोटे-छोटे ऋण देती हैं, है ना, ये लॉन्ग टर्म जो है लोन्स नहीं देती हैं, ठीक है, अल्पकालीन ऋण देती हैं ताकि ये लोन जल्दी जल्दी क्लियर हो जाए। अगर आपको दीर्घकालीन ऋण की आवश्यकता है तो कमर्शियल बैंक से आप उसको प्राप्त नहीं कर सकते। कमर्शियल बैंक जो है वो अल्पकालीन ही ऋण आपको देंगी और साथ ही साथ वो क्या करती हैं, कम ब्याज दरों पर भी आपको ऋण देती हैं। अब इसमें जो वाणिज्यिक बैंक होते हैं वो उपक्रमों की वित्तीय आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किस किस तरीके से या किन तरीकों का इस्तेमाल करती हैं उनको ऋण देने के लिए। सबसे पहले क्या करती हैं, नकद साख। वो क्या करती हैं, आपका कुछ प्रोडक्ट जो है वो क्या करेगी, एज ए सिक्योरिटी अपने पास रख लेगी और उस सिक्योरिटी के बेसिस पे आपको ऋण देगी। तो ये नकद साख की बात हो गई, मतलब वहाँ पे आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करना ज़रूरी है, ठीक है। और दूसरी बात आती है साख की ऋण। यहाँ पे क्या होता है, कुछ रुपए आपको जमा करना पड़ेगा, व्यवसायी को एक थोड़ा अमाउंट जमा करना पड़ेगा एज ए सिक्योरिटी, ठीक है। उस बेसिस पे आपको क्या मिलेगा, ऋण मिलेगा। मतलब यहाँ पे भी आपको कमर्शियल बैंक में कुछ ना कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट करनी पड़ेगी। फिर उसकी बात बात आती है भी कि बिलों को बनाना, जैसे अलग-अलग प्रकार के बिल होते हैं, लोन्स होते हैं, ऋण पत्र होते हैं और भी कई चीज़ें होती हैं, उनको क्या कर सकते हैं, एज ए सिक्योरिटी कर, कर बैंक के पास रख देंगे और उसके बेसिस पे हम बैंक से क्या लेंगे, लोन लेंगे और ये कमर्शियल बैंक्स उन व्यवसायी को क्या देंगी, लोन देंगी या ऋण देंगी। फिर बात आती है अधिविकर्ष। अधिविकर्ष जो क्या होता है, यहाँ पे जो जमा राशि होती है व्यवसायियों के द्वारा जो की जाती है उससे अधिक राशि का पर उनको क्या ब्याज देना नहीं पड़ता है, बल्कि अधिक राशि वो क्या कर सकते हैं, बैंक से लेते हैं, लेकिन उसी राशि पर उनको ब्याज देना पड़ता है। फिर बात आती है ऋण। ऋण आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कैसे लोन लेते हैं कि एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए बैंक से एक लिमिटेड रेट ऑफ इंटरेस्ट, हम यहाँ कह सकते हैं ऑलरेडी डिसाइड कर लिया जाता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो गया, ब्याज की दर क्या होगी, उस तरीके के विवरण बने होते हैं और उसी बेसिस पे जो कमर्शियल बैंक है वो इन व्यवसायियों को ऋण देती हैं। तो बच्चों, वाणिज्यिक बैंक भी हमने जाना और वो किस तरीके से इन व्यवसायियों को ऋण देने में मदद करती हैं ये भी हमने देखा है और जाना है। शेयरधारियों और ऋणधारियों में अंतर को देखते हैं और इन दोनों के बीच अंतर को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं।
आइए एक और अंतर देखते हैं, जिसे हम शेयरधारियों एवं ऋण पत्रधारियों में अंतर को समझेंगे। तो पहला अंतर का आधार लेंगे कि जो अंशधारी होते हैं, वो कंपनी को पूंजी देते हैं। अंश कंपनी की पूंजी का एक भाग है, लेकिन जो ऋण पत्रधारी होते हैं, वो कंपनी को ऋण देते हैं। ऋण पत्र जनता से लिए गए कंपनी के लिए ऋण है। दूसरा अंतर का आधार स्वामित्व लेते हैं। तो अंशधारी कंपनी के स्वामी होते हैं, जबकि ऋण पत्रधारी कंपनी के ऋणदाता होते हैं। तीसरा अंतर का आधार प्रतिफल लेंगे तो अंशधारी लाभांश मिलता है अंशधारियों को, ठीक है? और ऋण पत्रधारियों को इन्हें कंपनी ब्याज देती है। चौथा हम अंतर का आधार अधिकार लेते हैं तो इन्हें कंपनी का नियंत्रण का अधिकार होता है और ऋण पत्रधारी को यह अधिकार प्राप्त नहीं होता है। अगर हम अंतर का आधार पांचवा समापन लेते हैं तो अंशधारी जो होते हैं, इनकी रकम समापन पर बाद में लौटाई जाती है, जबकि ऋण पत्रधारी इनकी रकम समापन के पूर्व लौटाई जाती है। छठवां अंतर का आधार भुगतान लेते हैं, इन्हें प्राय आंशिक भुगतान मिलता है और ऋण पत्रधारियों को इन्हें प्राय पूर्ण भुगतान मिलता है। मताधिकार लेते हैं तो अंशधारियों में देखते हैं, अंशधारियों को साधारण सभा में वोट देने का अधिकार होता है और ऋण पत्रधारियों को वोट देने का अधिकार नहीं होता है। आठवां अंतर का आधार गिरवी लेते हैं तो अंशधारी जो होते हैं, अंश किसी संपत्ति को गिरवी रखकर निर्गमित नहीं किए जाते हैं, लेकिन ऋण पत्र प्रायः संपत्ति को गिरवी रखकर निर्गमित किए जाते हैं। और निर्गमन इसका अंतर का आधार अंतिम लेते हैं तो अंश नकद अथवा वस्तु के बदले में भी निर्गमित किए जा सकते हैं, लेकिन ऋण पत्र सदैव नकद रकम के बदले निर्गमित किए जाते हैं। तो बच्चों, इस तरीके से हमने जो है शेयरधारियों व ऋण पत्रधारियों के अंतर को जाना है व समझा है। अंश एवं ऋण पत्र में अंतर, difference between equity share and debenture. अंतर का पहला आधार पूंजी की प्रकृति है तो अंश पूंजी की प्रकृति स्वामित्व की होती है और ऋण पत्र की राशि ऋण मानी जाती है, न कि पूंजी। अंतर का दूसरा आधार प्रतिफल लेते हैं तो इन पर लाभांश के रूप में प्रतिफल मिलता है, जबकि इसमें ब्याज के रूप में प्रतिफल नहीं मिलता, किस पर? ऋण पत्र पर। अगर अंतर का तीसरा आधार हम प्रकार लें तो अंश दो प्रकार के होते हैं, समता अंश एवं पूर्वाधिकार अंश। और ऋण पत्र में देखें तो इसके कई प्रकार होते हैं। जोखिम जोखिम चौथा अंतर का आधार है तो इनमें विनियोगकर्ता को ज़्यादा जोखिम उठाना पड़ता है, जबकि इनमें जोखिम की मात्रा कम रहती है, क्योंकि ऋण पत्र प्रायः सुरक्षित रहते हैं। पांचवा प्रबंध में हिस्सा, अंशधारी कंपनी के संचालन एवं प्रबंधन में हिस्सा लेते हैं और ऋण पत्रधारियों को प्रबंध में हिस्सा नहीं मिलता।
आय की प्रकृति हम अंतर का आधार छठवां ले रहे हैं, इन पर आय की निश्चितता नहीं रहती, जबकि ऋण पत्र पर ब्याज के रूप में आय निश्चित रहती है और अवधि सातवां अंतर का आधार लेते हैं तो अंश प्रायः कंपनी के संपूर्ण जीवन काल के लिए निर्गमित किए जाते हैं और ऋण पत्र एक निश्चित अवधि के लिए निर्गमित किए जाते हैं।
आइए अब हमने समता अंश और पूर्वाधिकार अंश अच्छे से जान लिया है। इसे और अच्छे तरीके से हम अंतर के माध्यम से जानने की कोशिश करते हैं। अंश और ऋण पत्र समझने के बाद आइए हम इनमें अंतर को जानते हैं और समझते हैं कि क्या हमारा कॉन्सेप्ट अच्छे तरीके से क्लियर हुआ है या नहीं, और अपने कॉन्सेप्ट को और क्लियर करते हैं।
बच्चों, आइए अब हम समता अंश और पूर्व अधिकार अंश में अंतर है उसको जानते हैं, जिसे हम difference between equity share and preference shares भी कह रहे हैं। अंतर का आधार पहला लेंगे मताधिकार। समता अंश में देखेंगे कि समता अंशधारियों को सभी प्रकार के मामलों में मत देने का अधिकार होता है और पूर्वाधिकारी अंश को इनको केवल अपने हित के मामलों में मत देने का अधिकार होता है। लाभांश की दर हम अंतर का आधार दूसरा लेंगे। इन पर लाभांश की दर निश्चित नहीं रहती, बदलती रहती है। किसमें? समता अंश में। लेकिन पूर्वाधिकारी अंश की बात करें तो इन पर एक निश्चित दर से लाभांश भुगतान किया जाता है। तीसरा अंतर का आधार पूंजी की वापसी लेते हैं तो समता अंश में देखेंगे, समता अंशधारियों को समापन की दशा में सबसे अंत में बची हुई रकम मिलती है। और पूर्वाधिकारी अंश में अगर हम देखें तो समापन की दशा में पूर्वाधिकारी अंशधारियों को समता अंशधारियों से पहले पूंजी वापस मिलती है। लाभांश की निश्चितता, इन पर लाभांश प्रतिवर्ष देना अनिवार्य नहीं है, जबकि पूर्वाधिकारी अंशों पर प्रायः लाभांश निश्चित रूप से दिया जाता है। विनियोक्ता, अगर हम पांचवा अंतर का आधार लें तो इन अंशों पर वे लोग धन लगाते हैं जिनका दृष्टिकोण व्यापारिक होता है और पूर्वाधिकारी अंशों में निश्चित आय चाहने वाले विनियोक्ता धन लाभ लगाते हैं। जोखिम, अगला अंतर का आधार है, ऐसे अंशों में जोखिम अधिक रहता है और पूर्वाधिकार अंशों में हम देखें तो इनमें जोखिम कम रहता है। शोधन की बात करें, जो लास्ट अंतर का आधार है, तो इनके जीवन काल में शोधन नहीं होता, जबकि पूर्वाधिकारी अंश में बात करें तो इन अंशों का शोधन कंपनी के जीवन काल में किया जा सकता है। तो बच्चों ये थे जो अंतर, वो समता अंश तथा पूर्वाधिकारी अंश में थी।
आइए अब देखते हैं कि अंतः कंपनी जमाएँ क्या हैं, यानी इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट्स, आईसीडीज बोलते हैं जिसे हम इंग्लिश में। ठीक है, इसकी शॉर्टकट हम यूज़ करेंगे और जल्दी से समझने की कोशिश करेंगे कि ये है क्या। जैसे कि ये शब्द अपने आप में बता रहा है अंतः कंपनी जमा, मतलब कहने का मतलब ये हो सकता है कि कोई दो कंपनियां हैं जो इंटरनल बेसिस पे क्या कर रही हैं, ट्रेडिंग कर रही हैं या व्यवसाय कर रही हैं, हम ये कह सकते हैं। ठीक है, तो इसमें अगर हम इसको समझने की कोशिश करें ये कॉन्सेप्ट क्या है, तो बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। इसमें कोई भी दो कंपनियां हो सकती हैं, वो एक दूसरे के साथ व्यवसाय करती हैं, ठीक है, और इसमें जो मीडिएटर होता है वो एक बीच का बंदा होता है जो कि इन दोनों के बीच व्यवसाय कराने के लिए कार्य करता है। ठीक है, साथ ही साथ हम इसमें ये कह सकते हैं कि जो अंतर कंपनी जमाएं होती हैं ये थोड़ी सी रिस्की होती हैं, लेकिन क्या होता है ये पूरी साख पे टिकी होती हैं। ठीक है, और सबसे बड़ी बात जो इनसे होने वाले लाभ हैं वो ये हैं कि यह नौकरशाही तथा कानूनी झंझटों से मुक्त होती हैं और इनमें जो जो भी व्यवसाय या व्यवहार होते हैं ये अच्छे बड़े लेवल पे होते हैं, कोई छोटे मोटे लेवल पे नहीं होते, लेकिन फिर भी क्वाइट रिस्की होता है, लेकिन इसको धीरे से सॉर्ट आउट कर लिया जाता है क्योंकि ये जो कंपनियां इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं इस तरह के डिपॉजिट्स में, वो कंपनियां, उन कंपनियों का साख हम कह सकते हैं बहुत अच्छा होता है, उनका रेपुटेशन बहुत अच्छा होता है। ठीक है, आइए हम देखते हैं आईसीडीज़ के प्रकार क्या-क्या हैं। तो आईसीडीज़ के प्रकार जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला प्रकार है तीन महीने वाली जमाएं। ये जो पहला प्रकार है सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है या हम कह सकते हैं सबसे ज़्यादा प्रचलित है। ठीक है, और दूसरी चीज़ ये कि इसमें अल्पकालीन पूंजी की समस्याओं को दूर किया जाता है या उन समस्याओं का निवारण या उन समस्याओं का हल दिया जाता है। उसके बाद इस प्रकार की जो जो हम वित्तीय आवश्यकता क्यों है उनके हम कारण देखें तो कुछ कारण हम देख सकते हैं, जैसे कि कर को भुगतान करने में या हमने किसी कंपनी ने रॉ मटेरियल खरीद लिया, अब सस्ते दामों पर मिल रहा था तो ज़्यादा खरीद लिया, लेकिन वहाँ तो फंड उन्होंने दे दिया, लेकिन अब उनको फंड की कमी हो गई है। ठीक है, या अत्यधिक पूंजीगत व्यय हो गया है या उत्पादन में रुकावट आ गई है। तो इन सभी कारणों के कारण जो वित्तीय प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं उनको इस प्रकार के डिपॉजिट्स के द्वारा सॉल्व किया जा सकता है।
आइए हम इसके दूसरे प्रकार को देखते हैं और समझते हैं कि दूसरा प्रकार क्या कहता है। और सबसे पहली बात, दूसरा प्रकार समझने से पहले हम एक और चीज़ बताना चाहूँगी मैं आपको कि यहाँ पे जो ब्याज की वार्षिक दर होती है वो 12% के आसपास होती है। ठीक है, अभी हमने तीन महीने वाली जमाओं को डिटेल में जान लिया है। अब हम दूसरा इसका प्रकार देखेंगे जो है छः महीने वाली जमाएँ। ये जो होती हैं पहले श्रेणी के जो कर्जदार होते हैं उनके लिए एकदम परफेक्ट होती हैं। और दूसरी चीज़, जैसे कि इसके नाम से एकदम क्लियर है कि सिक्स मंथली बेसिस पे काम कर रहा है, तो मतलब शॉर्ट टर्म है ये भी, ठीक है। और यहाँ पर जो फिर से ब्याज की वार्षिक दर की बात आती है तो पंद्रह परसेंट के आसपास होती है यहाँ पर भी ब्याज की वार्षिक दर। और फिर तीसरी बात आती है कि तीसरी जो इसका प्रकार है तीसरा, वह है मांग जमाएँ, है ना, कॉल डिपॉजिट जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं। तो ये वो जमाएँ होते हैं जिसमें जिन्होंने इन्वेस्ट किया है वो एक दिन का नोटिस दे करके अपनी दी गई पूंजी को वापस मांग सकता है, ले सकता है। और इसमें जो ब्याज की वार्षिक दर होती है वो दस परसेंट होती है। तो इस प्रकार से हमने क्या समझा है, अंतर कंपनी जमाएँ और उसके प्रकारों को जाना है। अब इनके प्रकारों को जान लिया हमने, अब आईसीडीज़ की विशेषताओं को देख लेते हैं और उनको और अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। आईसीडीज़ की विशेषताओं को जानने के बाद आइए हम देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय वित्तीयन समझते हैं, जो कि आपके टेक्स्ट बुक में एक छोटा सा टॉपिक है। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीयन जैसे कि इंटरनेशनल, अंतर्राष्ट्रीय मतलब इंटरनेशनल मतलब कहीं ना कहीं यहाँ हम फॉरेन करेंसी की बात करेंगे, ठीक है। फॉरेन करेंसी की बात करेंगे, फॉरेन करेंसी मतलब विदेशी पैसा, ठीक है। तब अब व्यवसाय को, है ना, हम व्यवसाय क्या कर रहे हैं अभी इंडियन लेवल तक कर रहे हैं, लेकिन अब हमको व्यवसाय को आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो उसके लिए क्या चीज़ की आवश्यकता है, फॉरेन करेंसी की आवश्यकता है। तो ऐसे कई व्यवसाय हैं जिनको, है ना, जिनके विकास एवं विस्तार के लिए ये अंतर्राष्ट्रीय वित्तीयन जो है मदद करते हैं और उनके प्रसार, है ना, में और विकास में क्या करते हैं, एक महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। वो कैसे देंगे, वो इन्वेस्टमेंट के थ्रू, है ना, किस तरीके से वो अलग-अलग प्रकार के बैंकों की मदद से उनको क्या कराते हैं, फंड यानी कोष उपलब्ध कराते हैं, ठीक है। ये कोष इंडियन रुपीस में भी हो सकते हैं या फॉरेन करेंसीज में हो सकते हैं। फॉरेन करेंसीज मतलब जो दूसरे देशों के पैसों को हम कहते हैं, जैसे कि यूएस का डॉलर हुआ, ठीक है, थाईलैंड का थाई बात हुआ, ठीक है। तो हर एक अपनी कंट्री का एक अलग करेंसी होता है, तो वैसे ही हर देश का अपने करेंसी है। तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय वित्तीयन है, इनका काम यही होता है कि ये व्यवसाय के विकास एवं विस्तार के लिए उनको कोष उपलब्ध कराते हैं। स्पेशली अगर हम देखें तो ये डॉलर्स में ही अक्सर बातें की जाती हैं, है ना। तो अगर हम बात करें, इसमें भी तीन प्रकार दिए गए हैं इसके। पहला है वाणिज्यिक बैंक, है ना। वाणिज्यिक बैंक वो बैंक होते हैं जो कि भारत में जो ऐसे व्यवसाय हैं जिनका विकास एवं विस्तार बहुत ज़रूरी है, साथ ही साथ जो हैं ये बहुत से व्यापारिक एवं गैर व्यापारिक संस्थाओं में भी धन को या कोषों को उपलब्ध कराती हैं। तो इसका एक उदाहरण हम ले सकते हैं स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक। ये एक ऐसी वाणिज्यिक बैंक है जो कि कोषों को उपलब्ध कराती हैं, ऋण देती हैं, लोन देती हैं, ठीक है। ये विभिन्न प्रकार के ऋण और सर्विसेज के थ्रू क्या करती है, व्यावसायिक एवं गैर व्यावसायिक संस्थाओं की मदद करती हैं उनके विकास एवं विस्तार में। फिर बात आती है दूसरी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी एवं विकास बैंक। ये जो है ये अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी और विकास बैंक का भी वही काम है कि ये अंतर्राष्ट्रीय तौर पर व्यवसायी और व्यवसायियों के विकास में बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि ये उनको कोष उपलब्ध कराती है, फॉरेन करेंसीज में कन्वर्ट कराती है, इंडियन करेंसी को फॉरेन करेंसी में कन्वर्ट कराती है और फॉरेन करेंसी को देश में लाती है, जिससे कि देश की साथ ही व्यवसायियों की भी जो आर्थिक व्यवस्था है वो सुदृढ़ हो जाती है। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रकार की ओर। तीसरा कहता है अंतर्राष्ट्रीय पूंजी बाजार। अगर हम अंतर्राष्ट्रीय पूंजी बाजार की बात करें तो ये वो पूंजी बाजार है जो कि सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है इंटरनेशनल तौर पर या अंतर्राष्ट्रीय तौर पर व्यवसायियों को अपना व्यवसाय आगे बढ़ाने में, है ना। तो ये इनमें तीन प्रकार होते हैं या इनमें तीन प्रलेख पाए जाते हैं हम कह सकते हैं, जिसे हम ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट कहते हैं, दूसरा आता है अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट और तीसरा आता है इसमें विदेशी करेंसी परिवर्तनीय बॉन्ड। तो इन तीनों के बारे में हम चर्चा करेंगे। पहले हम ये देख लेते हैं कि इनका उद्गम कहाँ से हुआ, ये जान लेते हैं, और इसके बाद इनके उद्गम को समझने के बाद हम इनको एक एक करके यानी वन बाय वन इनके बारे में समझेंगे और इनके प्रोसेस को जानेंगे। आइए अब हम इनके उद्गम को देखते हैं, सुनते हैं और समझते हैं। अब हमने इनके उद्गम को समझ लिया है। आइए अब हम देखते हैं कि ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट क्या होता है। ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है या प्रलेख है हम कह सकते हैं, जिसमें देश की कंपनियां क्या करती हैं, विदेश से फंड अरेंज करने के लिए इस तरह के रिसिप्ट्स को इशू करती हैं। ठीक है, और ये रिसिप्ट्स जो है बहुत ही आजकल उपयोग में लाए जा रहे हैं ताकि क्या हो सके कि इनका उपयोग लाया जा सके और इसके थ्रू जो फॉरेन करेंसी है वो हमारे देश में आए। हम एक उदाहरण ले सकते हैं, जैसे रिलायंस इंडस्ट्री जो है उसके द्वारा किए गए G D Rs New York stock exchange पर सूचीबद्ध हैं। और हम जब भी भी जी डी आर्स की बात करते हैं तो ये वही पॉसिबल है जिन जो, जो इंडस्ट्रीज़ कहीं ना कहीं किसी भी स्टॉक इंडस्ट्रीज़ में सूचीबद्ध होते हैं। स्पेशली अगर हम यहाँ बात करें तो जी डी आर जो होते हैं डॉलर्स में, यूएस डॉलर्स में कन्वर्ट किए जाते हैं। आइए अब हम इनकी विशेषताओं को पढ़ते हैं और जानने और समझने की कोशिश करते हैं। जीडीआर की विशेषताएं देखें तो पहले जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये जो जीडीआर होते हैं किसी भी अमेरिकन या यूरोपियन स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध कराई जा सकती हैं। दूसरी इसकी विशेषता है कि एक जीडीआर एक से अधिक अंशों का प्रतिनिधित्व करती हैं, मतलब एक जीडीआर बराबर दो अंश यानी दो शेयर्स होते हैं। ठीक है। तीसरी इसकी विशेषता ये कहती है कि जो जीडीआर का धारक है इन्हें अंशों में परिवर्तित कर सकता है, मतलब लेटर ऑन क्या कर सकता है, इनको शेयर्स में कन्वर्ट कर सकता है। ठीक है। चौथा है कि जो धारक को कंपनी में वोट देने का अधिकार नहीं होता, मतलब जो जीडीआर होल्डर होते हैं उनको कंपनी में वोट देने का अधिकार नहीं होता है। और पांचवा है इन पर लाभांश अंशों की भांति ही प्राप्त होती है, मतलब जो भी हमको प्रॉफिट आएगा वो किसकी तरह, शेयर्स की तरह ही प्रॉफिट हम अर्न कर सकेंगे। और जो जीडीआर्स होते हैं उन्हें यूएस डॉलर में प्रदर्शित किया जाता है। ये विशेषता मैंने आपको पहले भी बताई थी। तो बच्चों जीडीआर्स की कुछ विशेषताएं जो आपकी स्क्रीन पर थी वो आपने देखी हैं और समझी हैं। आइए अब इसकी प्रोसेस को जानने की कोशिश करते हैं कि इसकी प्रोसेस क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि जीडीआर की प्रोसेस को एक लाइन में समझाया गया है। ठीक है, पहला है इशूइंग कंपनी, फिर है डोमेस्टिक कस्टोडियन बैंक, फिर है ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक और उसके बाद है फॉरेन इन्वेस्टर्स। तो आइए हम इन चारों में लिंक जो है उसको स्थापित करने की कोशिश करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये वन लाइन प्रोसेस क्या है। ठीक है, तो अब सबसे पहली बात, भारत की कोई कंपनी है उसको क्या चाहिए, जीडीआर इशू करना है। तो वो क्या करेगी, इशू करने वाली कंपनी क्या करेगी, अपने शेयर्स को घरेलू कस्टोडियन बैंक में क्या करेगी, देगी। ठीक है, रुपए को अंश के फॉर्म में डालेगी, तो शेयर्स के फॉर्म में रहेंगे ये। ओके, अब ये जो डोमेस्टिक कस्टोडियन बैंक है वो क्या करेगी, ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक को रिक्वेस्ट करेगी कि ये जो शेयर्स हम दे रहे हैं, रुपए के रूप में शेयर्स दे रहे हैं, उसको आप कन्वर्ट कीजिए किसमें, यूएस डॉलर में कन्वर्ट कीजिए, ठीक है? अब यहाँ पर कहाँ, अब आपका फंड या आपका शेयर कहाँ आ गया है? ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक में आ गया है। अब यहाँ पे क्या होगा कि जो आपका फंड है, रुपए के रूप में जो शेयर यहाँ आपने भेजे हैं, वो यूएस डॉलर में कन्वर्ट हो जाएँगे, ठीक है? अब ये यूएस डॉलर में कन्वर्ट हो गए। अब ये जो ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक थी, अब इसका काम क्या होगा? ये अपने अनुसार जो वो कन्वर्ट किया है उन्होंने, है ना, आपके शेयर्स को यूएस डॉलर में कन्वर्ट किया है, उसको अपने अनुसार जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं उनको सुपुर्द कर देगी कि वो इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये एक पूरी प्रोसेस होती है जीडीआर को जारी करने की, ठीक है। अब जीडीआर की प्रोसेस को भी हमने जान लिया। जीडीआर की प्रोसेस को जानने के बाद अब जीडीआर से लाभ जानते हैं। मैडम जीडीआर से क्या लाभ होगा? फॉरेन करेंसी कंट्री में आएगी तो क्या लाभ होगा? सबसे बड़ी बात, अगर फॉरेन करेंसी कंट्री में आती है तो हमारे देश की अर्थव्यवस्था सुदृढ़ होती है, ठीक है, स्कोप बढ़ता है। हम अगर केवल अपने ही देश में, ठीक है, छोटी सी एग्जाम्पल ले लेते हैं, देश की बात हम बाद में करेंगे और विदेश की बात बाद में करेंगे। हम एक काम करते हैं, हम एक छोटा सा एरिया ले लेते हैं, हम वहीं वहीं क्या कर रहे हैं, व्यवसाय कर रहे हैं। तो क्या हमारा व्यवसाय बढ़ रहा है? नहीं, हमने क्या किया, अपने व्यवसाय को थोड़ा सा बड़ा किया और उस छोटे से क्षेत्र से बढ़कर हम एक थोड़े बड़े शहर तक पहुँच गए। मतलब वहाँ पे भी हमने एक और अपना शॉप खोल दिया या उसकी एक फ्रेंचाइजी डाल दी, ऐसा कुछ किया। तो अब क्या हुआ, हमको हो सकता है प्रॉफिट डबल आना शुरू है, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ कस्टमर्स क्या हो जाएँगे, बढ़ जाएँगे, है ना। सो यही चीज़ होती है कि अगर हम अपने देश में केवल क्या कर रहे हैं, व्यवसाय कर रहे हैं, तो लाभ नहीं होगा ऐसा नहीं है, लेकिन अगर लाभ को बढ़ाना है और इंटरनेशनल मार्केट में अपना प्लेस बनाना है तो उसके लिए कुछ इस प्रकार के कार्य भी करने पड़ते हैं। ये चीज़ें जो हैं देश को इकोनॉमिकली स्ट्रांग बनाती है। तो आइए इनसे होने वाले लाभों को हम जानने और समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो पहला लाभ कहता है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहला लाभ कहता है कि विदेशी पूंजी प्राप्त करना। बिल्कुल सही बात है, जैसे ही कोई देश की कंपनी जीडीआर इशू करती है वैसे ही उसे क्या मिलता है, विदेशी मुद्रा मिलती है। विदेशी मुद्रा जैसे ही मिलती है, कंपनी की जो इकोनॉमिकल कंडीशन है वो स्ट्रांग हो जाती है, है ना। और मार्केट में उसका जो एक प्लेस है, साख है हम कह सकते हैं, बहुत ही स्ट्रांग बनता है, ठीक है। फिर अधिक तरलता पाई जाती है, बहुत लिक्विडिटी हो जाती है। मतलब कि अगर कोई चीज़ कोई शेयर्स के भाव कम हो गए हैं तो उसको हम क्या कर सकते हैं, तुरंत सेल कर सकते हैं। तो लिक्विडिटी बढ़ गई है इसमें, है ना? तो और फिर उसके बाद में आती है साख में वृद्धि, बिल्कुल सही बात है, हमारे पास बहुत सारा पैसा आ गया है, हम फॉरेन करेंसी रखते हैं, ठीक है? तो हमारे ऑटोमेटिकली हम क्या करेंगे, जितने भी अभी तक हमने कर्ज लिए होंगे, लोन लिए होंगे, कोशिश करेंगे कि हम उसको जल्दी से जल्दी क्या कर दें, रीपे कर दें। तो इससे क्या होगा, जैसे ही हम लोन फ्री हो जाते हैं तो हमारा एक मार्केट प्लेस वैल्यू जो है वो उससे इंक्रीज हो जाता है, बढ़ जाता है, है ना? तो इससे हमारी साख भी बढ़ जा रही है, ठीक है। फिर बात आती है जा, इसे जारी करने में कम लगते हैं और फिर अधिक अंश मूल्य। अब कैसी बात आती है, जैसे ही हम में फॉरेन इन्वेस्ट मिलता है, ठीक है, हमारा रेपुटेशन बढ़ गया मार्केट में, जैसे ही कंपनी का रेपुटेशन बढ़ा वैसे ही उसके शेयर्स की वैल्यू भी बढ़ जाती है, और जैसे ही शेयर्स की वैल्यू बढ़ जाती है तो यहाँ पे जो पॉइंट लिखा है अधिक अंश मूल्य मिलता है, वो कंपनी के रेपुटेशन बढ़ने से ही बढ़ती है। कंपनी की रेपुटेशन कैसे बढ़ेगी, जब उसकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं छठवें लाभ की तरफ। छठवां लाभ कहता है अंशधारियों के फैलाने में वृद्धि। बिल्कुल सही बात है, जैसे ही हम इस तरह की डिपॉजिट्स में काम करते हैं और इस तरह के डिपॉजिट्स इश्यूज करते हैं तो उस पर क्या होता है, अब न केवल हम नेशनल लेवल पर मतलब राष्ट्रीय तौर पर अब हमारे अंशधारी बनेंगे, बल्कि अब क्या होंगे, इंटरनेशनल तौर पर, अंतर्राष्ट्रीय तौर पर भी हमें इन्वेस्टर्स मिलेंगे, शेयर होल्डर्स मिलेंगे, अंशधारी मिलेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, अंशधारियों के फैलाव में वृद्धि होगी। तो बच्चों ये कुछ लाभ थे जिसे मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। आशा है आपको ये लाभ बहुत अच्छे तरीके से और जीडीआर जो कि इम्पोर्टेंट है आपको समझ में आया होगा। आइए आगे बढ़ते हैं और एडीआर को समझने की कोशिश करते हैं। जीडीआर को समझने के बाद आइए अब हम इसके दूसरे प्रलेख को देखते हैं जिसे हम एडीआर कहते हैं, यानी अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। अब अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट क्या है? इसमें अमेरिका के जो बाहर की कंपनियां हैं वो विदेशी पूंजी प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं, अमेरिकियों को ये जो एडीआर से उनको जारी किया जाता है, ठीक है। अब एडीआर्स को हम और अच्छे तरीके से उनके विशेषताओं के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। आइए देखते हैं ये एडीआर्स की विशेषताएं क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, एडीआर्स जो हैं किसी भी अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध कराया जा सकता है। जीडीआर किस में कराया जाता था? अमेरिकन साथ साथ यूरोपियन में भी, है ना, दोनों में से किसी में भी करा सकते हैं। लेकिन जब हम एडीआर की बात कर रहे हैं तो ये अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध कराया जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़, एडीआर।
एक से अधिक अंशों का प्रतिनिधित्व करता है, सेम जैसे जीडीआर करता था, यहाँ पे भी one ADR equals to two shares होगा, ठीक है, एक एडीआर बराबर दो अंश, ठीक। फिर जो एडीआर का धारक है इन्हें अंशों में परिवर्तित बिल्कुल कर सकता है और साथ साथ धारक को कंपनी में वोट देने का अधिकार नहीं होता, जैसे कि जीडीआर धारकों को भी नहीं था, ठीक है। और इन पर लाभांश अंशों की भांति ही प्राप्त होता है और एडीआर को भी यूएस डॉलर में प्रदर्शित किया जाता है। तो ये था एडीआर की विशेषताएं, जो कि हम देखें तो लगभग लगभग जीडीआर के जैसी ही हैं, ठीक है। अब एडीआर की प्रोसेस देख लेते हैं, ये थोड़ी सी अलग है। अब हम देखते हैं इसमें जो अमेरिका की बाहर की कंपनियां हैं जब भी अपने शेयर्स को इशू करती हैं डोमेस्टिक कस्टोडियन बैंक में, अब वो क्या करती हैं, यहाँ पे एडीआर्स के लिए अपने शेयर्स को इशू कर दिया है, ठीक है। अब जो डोमेस्टिक कस्टोडियन बैंक होते हैं इन शेयर्स को अमेरिकन डिपॉजिटरी बैंक को इशू करते हैं और रिक्वेस्ट करते हैं कि इनको एडीआर्स में कन्वर्ट कर दे। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे अगेन ये यूएस डॉलर में कन्वर्ट हो जाते हैं, है ना। और उसके बाद जो एडीआर्स हैं वो क्या करते हैं, वो अपने फॉरेन इन्वेस्टर्स को ये एडीआर्स या अमेरिकन डिपॉजिटरी बैंक जो है इन एडीआर्स को अपने फॉरेन इन्वेस्टर्स को जारी कर देती है कि आप इनको ले सकते हैं। अब इनसे होने वाले लाभों को देखें तो it is quite similar to the जो बेनिफिट्स थे या एडवांटेजेस थे ऑफ जीडीआर, है ना। तो हमने जैसे जीडीआर में देखा था कि यहाँ विदेशी पूंजी प्राप्त करना आसान होता है, इट इज़ बिल्कुल सिमिलर टू दैट कॉन्सेप्ट. फिर उसके बाद इसमें भी अधिक तरलता पाई जाती है, साथ ही साथ इसकी वजह से साख में वृद्धि होती है और साथ ही साथ जारी करने में इसे कम समय सॉरी कम लागत लगती है और फिर अधिक अंश मूल्य मिलता है इसमें। जैसे मैंने बताया था कि अधिक अंश मूल्य कैसे मिलेगा कि मैं, मुझे एडीआर मिल चुका है, मेरे पास फॉरेन करेंसी आ चुकी है, मेरा एक ब्रांड नेम हो चुका है, मेरा एक अपना साख है पूरे मार्केट में। तो अब क्या हो रहा है, कंपनी के जब कंपनी की साख बढ़ती तो साथ साथ उसके शेयर्स बढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे जो कंपनी के शेयर्स हैं वो अधिक वैल्यू पर सेल किए जाएंगे, तो जिससे कंपनी को और ज़्यादा प्रॉफिट होगा, ठीक है। फिर लास्ट हमने एक बेनिफिट और बताया था या एडवांटेज बताया था कि अंशधारियों के फैलाव में वृद्धि होती है, बिल्कुल जैसे जीडीआर में जो कॉन्सेप्ट फॉलो हुआ था सेम एडीआर में भी होता है, क्योंकि यहाँ पे not only the American people बल्कि आउट ऑफ द अमेरिका, मतलब ऑल ओवर ओवरसीज हम देखें फॉरेन से भी बहुत सारे शेयर होल्डर्स यानी अंशधारी मिलेंगे अंतर्राष्ट्रीय तौर पर। साथ ही हमारे खुद के देश के, मतलब अगर हम अमेरिकन एडीआर्स की बात कर रहे हैं तो उनके खुद के देश के इन्वेस्टर्स भी मिलेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे अंशधारियों का फैलाव में वृद्धि होगी और उस कंपनी जो एडीआर जारी कर रही है उस कंपनी की इकोनॉमिक कंडीशन भी स्ट्रांग होगी, यानी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। अब हमने जीडीआर भी पढ़ लिया, एडीआर भी पढ़ लिया। अब आइए हम देखते हैं कि इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स क्या है, जिसे हम भारतीय डिपॉजिटरी रिसिप्ट कहते हैं। देखिए, अगर हम कहें तो ये लगभग जो है जीडीआर और एडीआर जैसी है, बस इसमें एक डिफरेंस ये आता है कि जो इन्हें जारी करने वाली कंपनी होती है वो विदेशी बाजार में धन एकत्रित करती है, ठीक है। और आइडियाज़ जो है, दूसरी जो मतभेद ये आता है, आइडियाज़ को हम यूएस डॉलर में प्रदर्शित नहीं करते, है ना, डिनोमिनेट नहीं करते, बल्कि इंडियन रुपीस में, भारतीय रुपए में इसको डिनोमिनेट किया जाता है या प्रदर्शित किया जाता है। और इन्हें किसी भी भारतीय स्टॉक एक्सचेंज में हम क्या कर सकते हैं, सूचीबद्ध कर सकते हैं। आईडीआर्स को मैं बात बता रही हूँ। अब बात आती है विशेषताओं की, तो अगर हम इसे अगेन देखें तो इसमें जो विशेषता, पहली जो सबसे बड़ा डिफरेंस था कि यहाँ जो विदेशी बाज़ार में इन्वेस्ट होता है ये, या विदेशी बाज़ार से यहाँ धन एकत्र किया जाता है। दूसरी जो बात होती है कि जो आईडीआर है वहाँ पे एक से अधिक अंशों का प्रतिनिधित्व करता है, बिल्कुल, लेकिन थोड़ा अलग है। जैसे जीडीआर और एडीआर का क्या था कि one ADR equals to two अंश या एक जीडीआर बराबर दो अंश, लेकिन यहाँ अगर हम आईडीआर की बात करें तो एक आईडीआर बराबर दस अंश होते हैं या टेन शेयर्स होते हैं, ठीक है। ये भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। साथ ही साथ इसके नेक्स्ट अगर हम विशेषता की बात करें तो अगली विशेषता ये है कि अगेन यहाँ पे जो धारक होता है उसको कंपनी में वोट देने का अधिकार बिल्कुल नहीं होता है। और फिर इन पर जो लाभांश होता है अंशों की भांति ही प्राप्त होता है, लेकिन अंशों को परिवर्तित किया जा सकता है और ये जो परिवर्तन है, ठीक है, वो एक वर्ष के बाद नोटेबल होगा, ठीक है। और यहाँ पे जो मैंने बताया था कि एडीआर्स और जीडीआर जो है यूएस डॉलर में प्रदर्शित करते हैं, मैंने बताया कि आईडीआर जो हैं हम इंडियन करेंसी यानी रुपीस में या रुपए में हम इसे प्रदर्शित करते हैं। अब जैसे कि हमने जीडीआर और एडीआर का प्रोसेस देखा है, वैसे ही हम आईडीआर का प्रोसेस देखते हैं। आईडीआर का प्रोसेस कुछ इस प्रकार है जैसे कि आपकी स्क्रीन पर प्रदर्शित है।
जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अगेन आप देख रहे हैं यहाँ इस इशू कंपनी लिखा है, उसके बाद ओवरसीज़ बैंक लिखा है, सॉरी ओवरसीज़ कस्टोडियन बैंक लिखा है, देन इंडियन डिपॉजिटरी लिखा हुआ है और फिर इंडियन इन्वेस्टर लिखा हुआ है। तो इस प्रोसेस को हम वन लाइनर प्रोसेस को समझने की कोशिश करते हैं कि सबसे पहले यहाँ होता क्या है। तो यहाँ पे जो <clears throat> विदेशी बाज़ार से जो इशू कंपनी, जो कंपनियाँ हैं या इशू करने वाली कंपनियाँ, आईडीआरस को इशू करने वाली कंपनियाँ हैं, वो क्या करती है, सबसे पहले अपने शेयर्स को क्या कर देती हैं, ओवरसीज़ कस्टोडियन बैंक में भेजती हैं कि भाई हमें अपने शेयर्स को किसमें कन्वर्ट करना है, आईडीआरस में कन्वर्ट करना है। ठीक है, अब यहाँ पे जो ओवरसीज़ कस्टोडियन बैंक होती हैं वो क्या करती हैं, वो रिक्वेस्ट करती हैं इंडियन डिपॉजिटरीज को कि भाई हम आपको ये शेयर्स भेज भेज रहे हैं। कौन से शेयर्स? जो विदेशी शेयर्स हैं वो भेज रहे हैं, उसको आई आईडीआरस में कन्वर्ट कर दीजिए। ठीक है, अब इंडियन डिपॉजिटरी बैंक क्या करती है, वो इन शेयर्स को, है ना, इंडियन डिपॉजिटरीज में परिवर्तित करती हैं, जो कि भारतीय रुपए में जिसे हम प्रदर्शित करते हैं। और उसके बाद जो इंडियन डिपॉजिटरी बैंक है वो क्या करती है, इसे अपने इंडियन इन्वेस्टर्स को जारी कर देती है। ठीक है, तो लगभग लगभग तीनों की जो प्रोसेस है सिमिलर है, वन लाइनर है, लेकिन जो बैंक्स की सिचुएशन है वो कहीं ना कहीं चेंज हो जाती है। ठीक है, अब हमने जिस तरह से एडीआर जीडीआर के लाभ देखे हैं, क्योंकि हम भारतीय डिपॉजिटरी रिसिप्ट पढ़ रहे हैं, इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट, आइए उससे होने वाले लाभों को देखते हैं और समझते हैं। आईडीआर से होने वाले लाभ कुछ इस प्रकार हैं। पहला लाभ है भारतीय निवेशकों को अवसर मिलता है। बिल्कुल सही बात है कि भारतीय निवेशकों को क्या अवसर मिलेगा कि इंटरनेशनल मार्केट में जाकर के वो अपने जो है व्यवसाय को बढ़ाएं, वहाँ पर विनियोग कर सकें, है ना, इन्वेस्ट कर सकें और इन्वेस्ट करके अपने साथ साथ अपने देश की आर्थिक स्थिति को भी मजबूत या सुदृढ़ बनाएं। फिर दूसरा लाभ है कि भारतीय बाजार में नया उत्पाद उपलब्ध होता है। बिल्कुल सही बात है, नई से बाहर से कोई नई चीज़ आ रही है तो भारतीय बाजार में एक नया वस्तु या प्रोडक्ट हम कह सकते हैं उपलब्ध हो रहा है। फिर बताती है कि भारतीय निवेशकों के जोखिम को कम करता है। बिल्कुल सही बात है, कुछ भारतीय निवेशक ऐसे होते हैं जो स्वयं उनके पास इतना धन नहीं होता कि वो लगा सके, तो इस स्थिति में ये जो आईडीआरस हैं वो उनको हेल्प करते हैं कि वो इन्वेस्टमेंट प्लान कर सके। ठीक है, तो ये थे आईडीआर से होने वाले लाभ किनको, भारतीयों को।
अब हम आईडीआर से होने वाले लाभ विदेशियों को देखते हैं या विदेशियों को होने वाले लाभों को जानते हैं। जैसे कि आ, हम कह सकते हैं कि इनको एक आ, मौका मिलता है कि ये भारत में भी सूचीबद्ध हो सके, है ना। तो ये पहला इसका लाभ हुआ। और दूसरा कि विदेशी कंपनियों की लोकप्रियता में वृद्धि हो जाती है। और तीसरी ला, तीसरा लाभ हम ये कह सकते हैं कि विदेशी कंपनियों की पूंजी आवश्यकता को पूरा करता है। तो ये कुछ इस प्रकार से हमने जो भारतीय डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स हैं उनको जाना है और समझा है। एफ सी सी बी यानी विदेशी करेंसी परिवर्तनीय बॉन्ड का। अब इसके बाद आते हैं हम संस्थागत वित्तीय प्रबंध के। अभी तक हमने जो बोरोड फंड पढ़ा है उसमें बहुत सारे प्रकार से कहाँ कहाँ से हमको ऋण उपलब्ध होगा ये पढ़ा था, उसी का एक प्रकार है ये संस्थागत वित्तीय प्रबंध। सो भारत में ऐसी बहुत सी संस्थाएँ हैं जो कि व्यवसाय के विकास के लिए, विस्तार के लिए अंतर्राष्ट्रीय तौर पर, राष्ट्रीय तौर पर क्या कर रही हैं, फंड प्रोवाइड कर रही हैं या वित्त दे रही हैं, ठीक है। तो जिससे कि क्या हो कि ये जो व्यवसाय है ना कि राष्ट्रीय तौर पर बल्कि अंतर्राष्ट्रीय तौर पर भी इकोनॉमिकली या वित्तीय रूप से स्ट्रांग हो और उनका विकास एवं विस्तार हो। क्योंकि अगर हमारे देश के व्यवसाय का विकास या विस्तार केवल राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय तौर पे भी होगा तो इससे ये होगा कि उससे उनकी साथ साथ हमारे देश की जो वित्तीय स्थिति है वो मजबूत होगी, ठीक है। अब इनके पीछे इनके कई उद्देश्य हैं। जब किसी नए स्टार्टअप की शुरुआत होती है, कोई नया व्यवसाय शुरू हो रहा है, तब उसके लिए वित्त की आवश्यकता है, या पहले से चल रहे नए वित्त, नए या पहले से चल रहे किसी व्यवसाय के लिए वित्त की आवश्यकता है, बीच में किसी व्यवसाय को वर्किंग कैपिटल की आवश्यकता है, व्यावसायिक या गैर व्यावसायिक कंपनियों को भी किसी विशेष कार्य के लिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्लान करने के लिए वित्त की आवश्यकता है। तो ऐसे कई कार्य होते हैं या ऐसे कई उद्देश्य हैं जिसकी प्राप्ति के लिए ये जो है संस्थागत वित्तीय प्रबंध कार्य करते हैं और व्यवसायियों को वित्त उपलब्ध कराते हैं। आइए हम इन कुछ व्यावसायिक संस्थाओं को जानते हैं और उनकी स्थापना, उद्देश्य और कार्य को हम डिटेल से जानने की कोशिश करते हैं।
आइए संस्थागत वित्तीय संस्थान में पहले जो संस्था है उसको जानने की और समझने की कोशिश करते हैं, जो कि भारतीय औद्योगिक वित्त निगम है, जिसे हम इंग्लिश में industrial finance corporation of India कहते हैं, ठीक है। अब इसकी स्थापना जो है वो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद देश की औद्योगिक प्रगति की गति को तीव्र करने के लिए ये आवश्यक था कि देश के उद्योगों के लिए दीर्घकालीन एवं मध्यकालीन ऋण की व्यवस्था की जाए। तो 1 जुलाई सन 1948 को इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए भारतीय औद्योगिक विकास निगम की स्थापना की गई। इसका उद्देश्य यह है कि सार्वजनिक कंपनियों या सहकारी समितियों को वित्तीय सहायता देना है, जिनका पंजीयन भारत में हुआ है और जो निर्माण, खनन, वितरण, जहाज़ रानी, जहाज़ निर्माण, होटल उद्योग और वस्तुओं के संरक्षण संबंधी उद्योगों से संबंधित है। साथ ही साथ लघु उद्योगों और अपंजीकृत कंपनियों को आर्थिक सहायता देना इस निगम के क्षेत्र से बाहर। इसके कार्यालय की बात करें तो इसका प्रधान कार्यालय नई दिल्ली में है और उसकी शाखाएँ मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और कानपुर में है। इसके अतिरिक्त केंद्रीय सरकार की स्वीकृति लेकर अन्य संस्थाओं, अन्य स्थानों पर भी इसकी शाखाएँ फैली हुई हैं। इसकी पूंजी की बात करें तो इस निगम की अधिकृत पूंजी 10 करोड़ रुपए है। और अब इनके कार्यों की बात करें तो इनके कुछ कार्य इस प्रकार से हैं, जैसे प्रतिभूतियों का अभिगोपन, गारंटी देना, शेयर क्रय करना, विलंबित भुगतान की गारंटी देना, केंद्रीय सरकार एवं विश्व बैंक का प्रतिनिधित्व करना और ऋण देना या ऋण पत्र क्रय करना। अब दूसरी एक संस्था की बात करते हैं जिसे भारतीय औद्योगिक विकास बैंक यानी आईडीबीआई कहते हैं। इसकी स्थापना 1 जुलाई सन 1964 में की गई थी और इसका उद्देश्य यह है कि सरकारी एवं निजी उद्योगों को वित्तीय सहायता प्रदान करना और जनता की बचत का संग्रह करना। इसके अतिरिक्त औद्योगिक वित्त प्रदान करना भी इसका मुख्य कार्य है। इसकी पूंजी जो है वो पचास करोड़ और निर्गमित पूंजी जो है चार सौ पंद्रह करोड़ रुपए है। इसका कार्यालय जो है प्रधान कार्यालय की बात करें तो मुंबई में है और पाँच क्षेत्रीय कार्यालय दिल्ली, अहमदाबाद, चेन्नई, कोलकाता व गुवाहाटी में है और इसकी ग्यारह शाखाएँ अन्य अलग अलग शहरों में स्थापित हैं। इसके कार्य की बात करें तो सरकारी एवं निजी औद्योगिक संस्थाओं को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से वित्तीय सहायता प्रदान करना, विदेशी व्यापार में विलंबित भुगतानों की गारंटी देना, बैंक तथा पूंजी बाज़ार से प्राप्त ऋणों की गारंटी देना, उद्योगों को प्रशासनिक एवं तकनीकी सहायता देना, प्रतिभूतियों का अभिगोपन करना, शेयर निर्गमन के समय प्रत्यक्ष अभिदान में भाग लेना, सहकारी संस्थाओं में बैंकों को पुनर्वित्त की सुविधा प्रदान करना, ये सारे इनके कार्य थे।
अगली हम संस्था है जिसके बारे में बात कर रहे हैं, वो है भारतीय औद्योगिक साख एवं विनियोग निगम, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं industrial credit and investment corporation of India. अगर हम इसे शॉर्ट में कहें तो आईसीआईसीआई के नाम से ही ये बहुत फ़ेमस है। तो इसकी जो स्थापना है वो 5 जनवरी सन 1955 के दिन औद्योगिक साख एवं विनियोग निगम की स्थापना की गई थी। इसका जो उद्देश्य है वो यह है कि औद्योगिक प्रतिष्ठानों को उनके निर्माण, विस्तार और आधुनिकीकरण के लिए वित्तीय साधन प्रदान करना। दूसरा, विभिन्न प्रतिष्ठानों में देशी एवं विदेशी पूंजी के विनियोग को नए नए साधनों से प्रोत्साहित करना। तीसरा, औद्योगिक विनियोग में व्यक्तिगत स्वामित्व को प्रोत्साहित करना और विनियोग विपणी के क्षेत्र में वृद्धि करना। इसका कार्यालय की बात करें तो प्रधान कार्यालय इसका मुंबई में स्थित है। अगला जो हम बात कर रहे हैं संस्था है वो है भारतीय यूनिट ट्रस्ट। तो उसकी स्थापना जो हुई है भारत सरकार द्वारा पाँच करोड़ रुपए की पूंजी से 2 फरवरी सन उन्नीस को हुई है और इसने 2 जुलाई उन्नीस में अपना कार्य प्रारंभ कर दिया था। इसका उद्देश्य यह है कि मध्यम वर्गीय जनता को उचित लाभ के आश्वासन के साथ साथ धन लगाने की उचित सुविधाएँ प्रदान की जाएँ। और इसकी पूंजी जो है पाँच करोड़ रुपए है, जिसमें दो करोड़ पचास लाख रिज़र्व बैंक द्वारा, पचहत्तर लाख जीवन बीमा निगम द्वारा, पचहत्तर लाख रुपए स्टेट बैंक द्वारा और एक करोड़ रुपए अनुसूचित बैंकों एवं अन्य वित्तीय संस्थाओं द्वारा लगाई गई है। अगर हम यूनिट ट्रस्ट से लाभ देखें तो इनसे होने वाले लाभों को हम आ, पहला विनियोगकर्ताओं को लाभ देख लेते हैं कि विनियोगकर्ताओं को क्या लाभ होता है। तो यूनिट ट्रस्ट मध्यम वर्गीय जनता की बचत के विनियोग का सर्वश्रेष्ठ साधन है। दूसरा, यूनिट ट्रस्ट में धन लगाना अन्य साधनों में धन लगाने की अपेक्षा अधिक सुरक्षित माना जाता है। यूनिट ट्रस्ट को अपनी आय का 90 परसेंट लाभ यूनिट धारियों में बांटना पड़ता है, अतः अन्य साधनों की अपेक्षा अधिक लाभ होता है। और इसके अलावा भारतीय आयकर अधिनियम की धारा 802 के अंतर्गत यूनिटों से प्राप्त रुपए तीस हज़ार तक की आय आयकर से मुक्त होती है। पांचवा जो लाभ है विनियोगकर्ताओं को वो यह है कि यूनिटों के मूल्यों का समय समय पर प्रकाशन किया जाता है और रेडियो एवं समाचार पत्रों द्वारा भी इनके मूल्यों की घोषणा की जाती है।
और जिससे यूनिट धारियों को उनके मूल्य का पता चलता रहता है। छठवां जो विनियोक्ताओं को लाभ है वो ये है कि यूनिटों का मूल्य इतना कम होता है कि सभी इच्छुक व्यक्ति इसमें अपना धन लगा सकते हैं। सातवां यूनिट ट्रस्ट का प्रबंध जो है वो योग्य, कुशल एवं अनुभवी व्यक्तियों द्वारा किया जाता है। और आठवां जो है यूनिट की सभी इकाइयों पर समान दर से लाभांश दिया जाता है। नौवां है इसका विक्रय एवं हस्तांतरण बहुत आसान होता है, इसलिए इसे सुविधाजनक माना जाता है। अब यूनिट ट्रस्ट से देश को होने वाले लाभ देखते हैं। तो पहला जो देश को होने वाला लाभ है वो यह है कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था में अल्प बचतों का महत्वपूर्ण स्थान है और अल्प बचत को प्रोत्साहित देने का यूनिट एक अच्छा साधन है। किसी भी आर्थिक योजना की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि उसके लिए पर्याप्त आर्थिक साधन उपलब्ध है अथवा नहीं। तो भारत जैसे देश में यूनिट ट्रस्ट ने अन्य अल्प बचतों के एकीकरण द्वारा पर्याप्त धन जुटाने के क्षेत्र में सराहनीय कार्य किया है। तीसरा, यूनिट ट्रस्ट पूंजी निर्माण की गति तेज करने का एक अच्छा साधन है। और चौथा, यूनिट ट्रस्ट की स्थापना का उद्देश्य जन साधारण का सहयोग प्राप्त करना है। आइए एक अगली और एक अपनी संस्था है उसको जानने समझने की कोशिश करते हैं, जिसका नाम है राष्ट्रीय औद्योगिक विकास निगम। इंग्लिश में हम इसे national industrial development corporation NIDC कहते हैं। इसकी स्थापना जो है वो 20 अक्टूबर सन उन्नीस सौ चौवन में केंद्रीय सरकार द्वारा की गई थी, जिसे निजी के साथ साथ सार्वजनिक क्षेत्रों में उद्योगों का संतुलित विकास लाने के लिए एक यंत्र समझा जाता है। और इसकी जो पूंजी है एक करोड़ रुपए की अधिकृत पूंजी से की गई है। इसकी जो स्थापना की बात कर रहे हैं हम, जिसमें सरकार के द्वारा 45 लाख जारी व चुकता किए गए थे। इसका उद्देश्य जो है वो कुछ इस प्रकार है कि निजी औद्योगिक संस्थाओं की प्रबंध व्यवस्था उस समय तक करते रहना जब तक कि वे लाभ अर्जित न कर सकें। दूसरा, उन प्रमुख क्षेत्रों में नवीन उद्योगों की स्थापना करना जहाँ पर निजी पूंजी एवं उपक्रमों का पूर्ण रूपेण विकास न हुआ हो। और तीसरा, देश के विभिन्न क्षेत्रों में औद्योगिक संतुलन लाने की दृष्टि से महत्वपूर्ण औद्योगिक योजनाओं की सहायता करना तथा आवश्यकता रूपरेखा प्रस्तुत करना। चौथा है, उद्योगों के आधुनिकीकरण के लिए ऋण प्रदान करना। इसके कार्य की बात करें तो उसके प्रमुख कार्य इस प्रकार है। निगम उन उद्योगों का विकास करेगा जिसके औद्योगिक ढांचे की कमी दूर हो तथा देश के औद्योगिकरण तीव्र गति से हो।
औद्योगिक योजनाओं का अध्ययन एवं विश्लेषण करना भी इसका एक महत्वपूर्ण कार्य है। निजी क्षेत्र में उद्योगों के विकास में जो उद्योग सहायक हों, उनकी स्थापना करना। चौथा जो कार्य है वो निगम ऋण, पूंजी, मशीनरी उपकरण, तकनीकी परामर्श अथवा किसी अन्य सुविधा के रूप में उद्योगों की सहायता दे सकता है। और पांचवा है प्रतिभूतियों का अभिगोपन व गारंटी दे सकता है। और छठवां जो इसका कार्य है वो यह है कि उद्योगों का आधुनिकीकरण कर सकता है। अगली जो संस्था है वो राष्ट्रीय लघु उद्योग, जिसे national small scale industries corporation कहते हैं। इसके बारे में चर्चा हमने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ में भी की है। हालाँकि, लेकिन इसकी स्थापना देख लेते हैं। इसकी स्थापना जो है फरवरी सन 1955 में हुई है और इसका कार्य जो है वो लघु उद्योगों के लिए सरकार के ठेके प्राप्त करना, किराया खरीद पद्धति के आधार पर लघु उद्योगों को आवश्यक यंत्र सामग्री प्रदान करना, वृहद उद्योगों के पूरक के रूप में छोटे छोटे उद्योगों के विकास को प्रोत्साहित करना, विपणन के दोनों क्षेत्रों में आवश्यक सहायता प्रदान करने, औद्योगिक बस्तियों के निर्माण में प्रोत्साहित करना और उत्पाद व प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना को प्रोत्साहित करना, लघु उद्योगों के लिए आवश्यक कच्चे माल की व्यवस्था करना, ये राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम के कार्य हैं। जो अगला हमारा संस्था है वह है भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, जिसे हम small industries development bank of India कहते हैं, यानी सिडबी। इसकी भी चर्चा हम पहले कर चुके हैं और इसकी जो स्थापना हुई थी वो 2 अप्रैल सन 1990 में हुई थी। इसका उद्देश्य जो है वो लघु, अति लघु व कुटीर क्षेत्रों में उद्योगों की स्थापना तथा उनके वित्त पोषण एवं विकास के लिए मुख्य विकास निगम के रूप में कार्य करना और इस क्षेत्र में कार्यरत अन्य संस्थाओं के कार्यालय संस्थाओं के कार्यकलापों का समन्वय करना। इस प्रकार अपनी स्थापना के बाद से ही ये बैंक लघु, अति लघु, ग्रामीण एवं कुटीर उद्योगों के बहुत आयामी विकास के लिए प्रयत्नशील रहा है। इसका जो कार्य है वो कुछ इस प्रकार है कि पहला कार्य है राज्य वित्त निगमों, राज्य उद्योग विकास निगमों, व्यापारिक बैंकों तथा अन्य वित्तीय संस्थाओं द्वारा इस क्षेत्र को प्रदान किए जा गए मियादी ऋणों के लिए पुनर्वित्त की सुविधा देना।
आशा है इस सब जानकारी के बाद आपको ये अध्याय अच्छे से समझ में आया होगा। हम अगले अध्याय में आपको फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।